Hi, I'm Sushmita Banerjee. आज का टॉपिक काफ़ी सेंसिटिव है, जो कि मेरे एक भांजे ने सजेस्ट किया था, so thank you for suggesting. कई सारे रिपोर्ट्स के हिसाब से दुनिया में जो देश औरत के लिए सबसे अनसेफ है वो है भारत। ये कहीं ना कहीं आपको भी पता होगा, आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा। तो चलिए देखते हैं हमारे देश में औरत कब कहाँ सुरक्षित है और कहाँ नहीं। पिछली बार मैंने video बनाई थी कि हमें एनिमल्स से क्या सीखना चाहिए। अगर आप देखने में इंटरेस्टेड हो तो जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। अनसेफ आउटसाइड, ये तो हम रोज़ सुनते रहते हैं कि बाहर मत जाओ, बाहर मत जाओ, बाहर खतरा है, क्योंकि बाहर जाने पर लड़कियों को गंदी नज़र से स्टार्ट करके harassment, molestation, objectifying, abusive language, discrimination, यहाँ तक कि रेप भी फेस करना पड़ता है। तो मैं एक क्वेश्चन आपसे करना चाहूँगी, क्या लड़कियों का बाहर जाना कोई गुनाह है? अनसेफ इन फैमिली, बाहर खतरा है तो सब बोलते हैं, पर घर पे भी खतरा है ये कोई नहीं बोलता। कई सारे रिपोर्ट्स में देखा गया है कि ladkiyan बाहर से ज़्यादा अपने घर में अनसेफ है। ज़्यादातर लड़कियों की मोलेस्टेशन तो उनकी जान पहचान वाले लोग ही करते हैं। वो फैमिली मेम्बर, रिलेटिव, पड़ोसी कोई भी हो सकता है। तो औरतें अपने घर पे भी सेफ नहीं है। अनसेफ आफ्टर मैरिज, शायद वो घर तो उसके पिता का था, उसकी खुद की नहीं थी, इसलिए वो सेफ नहीं थी। पर क्या वो शादी के बाद सेफ है? शादी के बाद तो प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती है। अपने पति का फिजिकल अब्यूज़, ससुराल वाले का डाउरी को लेकर टॉर्चर करना, इन सब से परेशान होके कितने सारे औरतें सुसाइड कर लेती है, ये तो हमें पता ही है। और खुद नहीं मरती तो कई बार ससुराल वाले भी मार देते हैं। अनसेफ बिफोर बॉर्न, जन्म के बाद औरतों को इतना कुछ सहना पड़ता है, पर कई बार तो वो जन्म भी नहीं ले पाती। उसको पैदा होते ही या फिर पैदा होने के पहले ही मार दिया जाता है, क्योंकि सबको तो लड़के चाहिए। हमारे देश में मर्दों का परसेंटेज औरत से ज़्यादा है, जिसका रीज़न मैंने अभी बताया। फिर ऐसा ना हो कि बेटियों को मारने के चक्कर में आपको अपने बेटे के लिए कोई बहू ही ना मिले।
Are women safe in old age? पूरी ज़िंदगी सहने के बाद भी उनको बुढ़ापे में भी सहना पड़ता है। परिवार के ताने सबका उनको अवॉइड करना, यहाँ तक कि बुरी औरतों का भी रेप होता है। तो इतनी उम्र होने के बाद भी औरतों को रिस्पेक्ट नहीं मिलती। तो दोस्तों, हमने देख लिया कि हमारे देश में औरत कभी भी कहीं भी सेफ नहीं है, पर हम चाहे तो उसे बदल सकते हैं। बेटे के लिए बहू ढूंढते हो, पर जन्म देने के टाइम बस बेटा ढूंढते हो। एक हाथ से देवी का पूजा करते हो तो दूसरे हाथ से उनकी ही बेटी का बलात्कार करते हो।